भारत में कोरोना वायरस का कहर तेजी से बढ़ रहा है और अब रोजाना औसतन दस हजार नए मामले सामने आ रहे हैं। इस बीच आज से देश में अनलॉक वन के दूसरे फेज की शुरुआत हो चुकी है। एक जून को भारत सरकार ने लॉकडाउन 5.0 यानी अनलॉक 1.0 की शुरुआत की थी, जिसका दूसरा फेज आज से शुरू हो रहा है। पिछहत्तर दिन बाद आज से देश में धार्मिक स्थल, रेस्टोरेंट और मॉल खोलने की इजाजत है, लेकिन इस दौरान कई तरह की पाबंदियां भी होंगी। इनमें कुछ नियम अनिवार्य होंगे, जैसे एक दूसरे से छह फीट की दूरी, मास्क, सैनिटाइजर, आरोग्य सेतु ऐप, साबुन से हाथ धोने का इंतजाम, जूते चप्पल गाड़ी में ही उतारने होंगे। इसके अलावा प्रार्थना या इबादत के लिए घर से चटाई लानी होगी। मूर्ति किताब छूने पर मनाही है और प्रसाद भी नहीं मिलेगा। भजन कीर्तन का सामूहिक कार्यक्रम भी आयोजित नहीं किया जाएगा। इस खबर पर डिब्रूगढ़ से हमारे संवाददाता रिपुंजय दास हमारे साथ लाइव जुड़े हैं। हम हमारे संवाददाता से जुड़ेंगे, लेकिन यहाँ एक बार फिर से बताना चाहेंगे कि भारत में जहाँ कोरोना वायरस का कहर तेजी से बढ़ रहा है और अब रोजाना औसतन दस हजार नए मामले सामने आ रहे हैं, इस बीच आज से देश में अनलॉक वन के दूसरे फेज की शुरुआत हो चुकी है। एक जून को भारत सरकार ने लॉकडाउन पाँच यानी अनलॉक एक की शुरुआत की थी, जिसका दूसरा फेज आज से शुरू हो चुका है। पिछहत्तर दिन बाद आज से देश में धार्मिक स्थल, रेस्टोरेंट और मॉल भी खोलने की इजाजत मिल चुकी है। हालांकि इस दौरान कई तरह की पाबंदियां भी होंगी और कुछ नियम अनिवार्य होंगे।
খুলিছে, কেনেকুৱা লাগিছে?
হয়, আজি আমাৰ খুবেই ভাল লাগিছে। আঢ়ৈ মাহৰ মূৰত আমাৰ আজি এই মন্দিৰৰ দুৱাৰ খুলিছে, ভক্তপ্ৰাণ ৰাইজ সকলো আহিছে আৰু আমি এই মন্দিৰৰ চৌহদ সমস্ত মন্দিৰ আমি চেনিটাইজাৰ কৰিছোঁ আৰু চাফ চিকুণ কৰিছোঁ ভক্তপ্ৰাণ ৰাইজসকল। আৰু আমাৰ যিসকল বৃদ্ধ কৰ্মকৰ্তা আছে ষাঠি বছৰৰ ওপৰত, তেখেতসকলক আমি আজি, আ, বন্ধ কৰি দিছোঁ অহাকালিৰ পৰা আহিবৰ কাৰণে। গতিকে আমি এনেধৰণে আমি কাম কাজ চলাই আছোঁ।
গাইডলাইন মতে কৰিছেনে?
আমি নিশ্চয় আমি চৰকাৰী গাইডলাইন মতেই কৰিছোঁ। ইতিমধ্যে আমাৰ আজি আঢ়ৈ মাহ বন্ধ থকাৰ পিছত যিখিনি আমাৰ চৌহদৰ আশে পাশে গোটেইখিনি আমি চাফ চফাইৰ পিছতে চেনিটাইজ কৰা হৈছে। আৰু যে আমাৰ বাচন বৰ্তন সমস্ত যে ৰন্ধনৰ যিমানখিনি সামগ্ৰীৰ পৰা ধৰি গোটেই আমি মন্দিৰৰ চৌহদটো ইতিমধ্যে আমি, আ, চেনিটাইজ কৰিছোঁ আৰু চাফ চাফাই কৰাৰ পিছত চেনিটাইজ কৰি মেলি সম্পূৰ্ণ এটা শুদ্ধিকৰণ অৱস্থাত ৰাখিছোঁ।
और इस खबर पर जुड़ते हैं हमारे डिब्रूगढ़ से संवाददाता रिपुंजय दास के पास, सीधे जुड़ते हैं। रिपुंजय, आप फिलहाल कहाँ हैं और वहाँ कैसी स्थिति है, कैसी तैयारियां हैं, जानना चाहेंगे।
दुलमनी, हम फिलहाल उपस्थित है डिब्रूगढ़ के प्रसिद्ध श्री श्री जगन्नाथ मंदिर में, जो कि एक रेप्लिका है, हूबहू रेप्लिका आप देख सकते हैं मेरे पीछे तस्वीरों से। जो श्री श्री जगन्नाथ मंदिर है, पुरी का वर्ल्ड फेमस मंदिर जो है उसका ही एक रेप्लिका है, डिब्रूगढ़ में बना हुआ है। ये एक दुलुमनी एक क्लस्टर ऑफ मंदिर यहाँ में है। यहाँ में हनुमान जी का भी मंदिर है, शिव जी का मंदिर है और कुछ मंदिर है यहाँ में। दुलुमनी, पूरे जैसे INDIA में आज है लॉकडाउन खुलने का जो ये प्रक्रिया जो शुरू हो चुका है, उसमें धार्मिक स्थल और ऐसे कुछ रेस्टोरेंट वगैरह को खोलने की अनुमति दी गई है। तो यहाँ भी आप देख सकते हैं कि यहाँ हम डिब्रूगढ़ में आज यहाँ जगन्नाथ मंदिर का खुल रहा है। तो हम जानना चाहेंगे, यहाँ एक ट्रस्टी है हमारे साथ, उनसे जानना चाहेंगे कि किस तरह का, किस तरह की व्यवस्था ली गई है आपके यहाँ।
नमस्ते जी सभी दर्शकों को, भक्तगणों को। मंदिर पहले आने के बाद साथ ही साथ हम लोग स्किन टेस्ट करते हैं, टेम्परेचर मेजरमेंट करते हैं, उसके बाद हैंड सैनिटाइज करते हैं और नाम एंट्री होता है। उसके बाद मंदिर अंदर आने जाने देते हैं। खाली हाथ आना पड़ेगा, पर भगवान को दर्शन करके जाना पड़ेगा। यहाँ में कोई चंदन उंदन नहीं होता है, कोई दिया अभी जलाने नहीं दे रहा है, प्रसाद भी अंदर आने नहीं दे रहा है यह मंदिर की तरफ से।
तो यहाँ एक ही के बार में आप लोग कितने लोगों को अलाउ कर रहे हैं? मतलब गवर्नमेंट का गाइडलाइन है कि 20 लोग ही जा सकते हैं, तो आप लोग को यहाँ क्या व्यवस्था है?
हम लोग पाँच पाँच करके पाँच लोग आने देते हैं। दस साल का नीचे लड़का लड़की को आने नहीं देते हैं, छोटा बच्चे को, और पैंसठ साल का बुजुर्ग आदमी को अंदर आने नहीं देते हैं, अलाउ नहीं है।
तो दुलुमनी, जैसा कि आपने देखा कि 10 वर्ष से जो कम उम्र के बच्चे हैं और पैंसठ साल के ज़्यादा उम्र के जो लोग हैं उनको यहाँ आने की मना किया गया है। और दुलुमनी, एक चीज़ मैं और दिखाना चाहूँगा कि सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करने के लिए यहाँ मंदिर परिसर में मुख्य द्वार के पास ही किस तरीके से ये मार्क चिन्ह लगाया गया है यहाँ के कर्मचारियों द्वारा, ताकि लोग जो है सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन कर सके। और यहाँ जो पूजा की जो व्यवस्था है वो उसके बारे में हम जानना चाहिए। मुख्य पुजारी है हमारे साथ है, जो पूजा की बात है वो आप लोग अलाउ कर रहे हैं क्या?
नहीं, पूजा तो ये ऐसे आदमी लोग आएँगे, प्रणाम करेंगे और जाएँगे, और कोई भी सामान लेके आने से अंदर में घुसने के लिए माना है। और सब लोग मास्क जो नहीं पहनेंगे उसको भी अंदर आने के लिए भी माना है। मास्क जरूर पहन के आइए। और हम लोग का यहाँ हैंड वाश है, हाथ धुलाई करने के लिए, और सैनिटाइजर भी है।
गवर्नमेंट का जो नियम है उसको मानना जरूरी है।
अच्छा, तो यहाँ पूजा भी अलाउ नहीं कर, जो प्रसादी वगैरह जो वो क्या
नहीं, प्रसाद प्रसाद कुछ भी नहीं मिलेगा। चंदन का जो तिलक भी लगाता है वो भी मना है, और धूप दिया कुछ भी जलाने के लिए सब कुछ मना है।
मतलब जो भक्तजन आएंगे उनको कोई भेंट चढ़ाने का अभी अलाउ नहीं है, केवल मात्र आएंगे और
नहीं, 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 दर्शन करेंगे और प्रणाम करके जाएंगे।
तो दुलुमनी, आपने देखा कि किस तरीके से सख्त जो कदम वो इसका पालन किया जाएगा इस मंदिर परिसर में, और ताकि कोरोना का जो कहर है वो आसपास भी भटकना ना पाए और लोग जो है साथ ही साथ लोग जो है अपना जो आज दुलुमनी ये दो महीना दस दिन सत्तर दिन के बाद ये मंदिर का परिसर खुला है और आप देख सकते हैं चारों तरफ से किस तरह के से यहाँ के कर्मचारीगण पुजारीगण पूरा लगे हुए हैं। उनमें एक नया उत्साह है, जोश है कि फिर से मंदिर खोल रहे हैं, लोग आएंगे, पुजारी लगे हुए हैं, भक्तगण लगे हुए हैं और सभी लोग यहाँ में जुड़े हुए हैं कि मंदिर परिसर में फिर से एक खुशी का और भक्तिमय परिसर होगा। तो ये एक बहुत ही खास चीज हमें यहाँ देखने को मिल रहा है।
जी जी रिपुंजय, जी जी रिपुंजय, आपसे जानना चाहेंगे कि वहां पर जिस तरह से काफी बड़ा मंदिर है, मंदिर है, काफी मुख्य मंदिर माना जाता है, वहां पुजारियों की संख्या में भी क्या कटौती की गई है, क्या कम संख्या में पुजारी वहां पर अभी हैं?
हाँ, हम ये पुजारी जी, ये स्टूडियो से एक सवाल है, जो पुजारियों की संख्या है उनमें क्या अभी कटौती की गई है क्या?
नहीं नहीं, अभी एक आदमी की बंद है, बाकी और सब लोग चार, पहले से भी पांच आदमी थे, एक आदमी छुट्टी में गया है घर और बाकी हम लोग चार ही हैं।
अच्छा, तो मतलब सिक्सटी फाइव से ज़्यादा उम्र के यहाँ कोई भी पुजारी नहीं है, केवल एकमात्र पुजारी जो एक है वो घर गए हैं किसी वजह से, सो उनके ये है। दुलुमनी, यहाँ मैं दिखाना चाहूँगा यहाँ मेन गेट में किस तरीके से व्यवस्थाएं की गई है आपको सोशल डिस्टेंस मेंटेनिंग करने के साथ ही साथ आप देख सकते हैं किस तरीके का यहाँ हैंड वॉश जो थर्मो जो स्कैनर है उसको लगाया गया है। फिर ये रजिस्टर ये है, रजिस्टर मेंटेन किया जा रहा है, कौन आगे जा रहा है कौन अंदर जा रहा है। फिर वहाँ जो सैनिटाइजेशन की व्यवस्था की है, तो কি ধৰণৰ ব্যৱস্থা লোৱা হৈছে আপোনালোকৰ ফালৰ পৰা?
প্ৰথমতে আমাৰ ইয়াত হাত দৰ্শনাৰ্থীয়ে হাত ধুই অহাৰ পিছতে আমি তেখেতসকলক চেনিটাইজাৰ কৰোঁ। চেনিটাইজাৰ দি পেলাই তাৰপিছতে তেখেতসকলৰ নাম লৈছোঁ, ঠিকনা লৈছোঁ, তাৰপিছতে আমি তেখেতসকলক প্ৰৱেশ কৰিবলৈ দিছোঁ। আৰু দ্বিতীয়তে আমাৰ তেখেতসকলে যদি ইয়াত চাকি মানে বন্তি ধূপ ইত্যাদিবিলাক বা প্ৰসাদ আনিবলৈ হেৰি কৰিছে, সেইখিনি আমি ইয়াতে ৰখাই দিছোঁ। আমি ভিতৰলৈ সেইবিলাক সোমাবলৈ দিয়া নাই সদ্যহতে। সেইটো আমি পিছত পৰৱৰ্তী সময়ত চিন্তা কৰিম এক তাৰিখৰ পিছতহে, তাৰমানে এক জুলাইৰ পৰা হয়তো আমাৰ চাই লওঁ কমিটিয়ে কি ধৰণৰ
আমি ইয়াত ভালেখিনি মাস্কো দেখিছোঁ, আপোনালোকে মাস্কবোৰ
মাস্কবিলাক কিছুমানে যিবিলাক যিসকলে মাস্ক নাই অনা সেই সেইসকলক আমি মাস্ক মূল্য বিনিময়ত দিছোঁ, আমি ফ্ৰীকৈ দিয়া নাই। মূল্য বিনিময়ত আমি দহ টকাকৈ কিনি আনিছোঁ, দহ টকাতে তেখেতসকলকো মাস্ক দি দিছোঁ যিহেতু।
सो दुलुमणि, यही नज़ारा है यहाँ आज जो, जो जगन्नाथ मंदिर का खुलते हुए ही सोशल डिस्टेंसिंग का के लिए उचित प्रबंध किया गया है। जो मास्क लोग नहीं पहन के आएंगे उनको यहाँ में मिनिमम प्राइस पे उनको खरीद, खरीद सकते हैं। यहाँ सैनिटाइजेशन की व्यवस्था, थर्मो स्कैनर की व्यवस्था है, रजिस्टर, मतलब दुलुमणि जितने भी गाइडलाइन है उसका पूरा पालन किया जा रहा है। और ये मंदिर जो आज खुल रहा है और यही लोगों का भी यहाँ में यही कामना है कि ये मंदिर फिर से खुले। तो आज सत्तर दिन के बाद मंदिर परिसर का खुलना लोगों में एक खुशी का लहर है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया रिपुंजय हमसे जुड़ने के लिए और वहां की जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए।
दुलुमणि।
और जैसा कि दर्शकों को हम दिखा रहे थे डिब्रूगढ़ के ब-, जगन्नाथ मंदिर की तस्वीरें, वहां पर भी काफ़ी तैयारियां की गई हैं। पुजारी से लेकर, अ, प्रवेश द्वार तक पूरी तैयारियां की गई हैं। यहां तक कि जो दर्शनार्थी मास्क नहीं लाएंगे, नहीं पहनकर आएंगे, उनके लिए भी, अ, विशेष व्यवस्था की गई है ताकि वे प्रवेश से पहले ही मास्क आदि खरीद सकें।